वेलकम फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आप सभी को हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे एफएम और सीओएल के बीच में जो अगला ओडीआई का मैच होने वाला दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ कि कौन से प्लेयर ओपन कर रहे हैं दोस्तों इस मैच के अंदर, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पर खेल रहे हैं। सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे और किसे आप इस मैच के अंदर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हो। सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। यकीन मानो दोस्तों, ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, तो एक बार इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे दो जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। यहाँ पे आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहीं पर मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो। अभी हम लोग टीम बनाएंगे दोस्तों, लेकिन हो सकता है कि लाइनअप के बाद एक दो खिलाड़ी चेंज होगा और वही टीम मैं आपको फाइनल टीम के रूप में टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, तो एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच है छः तीस में आपको ये मुकाबला स्टार्ट होते हुए नजर आएंगे। शारजा क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला होने वाला है दोस्तों। पिच के बारे में आपको लगभग पता ही होगा, यहाँ पे 300 के आसपास भी स्कोर देखने को मिल जाता है जो भी मजबूत टीम रहते हैं, जैसे कि एफएम की टीम जो है बहुत मजबूत टीम है और इन्होंने 300 से भी ऊपर का आंकड़ा इन्होंने बनाया हुआ है। दोस्तों इस मैच के अंदर देखोगे तो एफएम के जीतने के चांस ज़्यादा है, बैटिंग पीछे दोस्तों यहाँ पे अच्छे स्कोर बनते हैं। दोस्तों अगर आप देखोगे सबसे पहले एफएम की टीम के बारे में तो इन्होंने चार मैच के अंदर तीन मैचेस जीता है और एक मैच लॉस किया है। लेकिन वहीं अगर आप देखोगे सीओएल के टीम के बारे में, इन्होंने भी तीन मैचेस जीता है और एक मैच लॉस किया है। लेकिन एफएम और सीओएल के ऑलरेडी जो एक हेड टू हेड मैचेस हुआ है, जिसमें से अगर आप देखेंगे तो एफएम की टीम ने जीत हासिल करा था। तो ये चीज़ ध्यान रखना, एफएम की टीम के जीतने के बहुत ज़्यादा चांस है इस मैच के अंदर। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर पे फोकस करते हैं। अब्दुल शकूर जो कि आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे। दोस्तों ये खिलाड़ी ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर दो रन बनाए थे, फिर तीन रन, फिर एक रन। ओवरऑल देखोगे तीन मैच के अंदर दोस्तों इन्होंने छः रन मात्र बनाया हुआ है। लेकिन ये खिलाड़ी आपको ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना, भले अभी नहीं चल रहे हैं लेकिन ये खिलाड़ी ओपनर बैट्समैन है।
वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे अमजद गुल के बारे में तो ये खिलाड़ी जो है पहले मैच के अंदर बारह रन बनाए थे, फिर तीन रन, एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर तेईस रन स्कोर करा है। ओवरऑल देखोगे दोस्तों तो इन्होंने थर्टी एट रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। मतुल्ला खान ये दोस्तों बॉलर है और बॉलिंग बहुत शानदार करते हैं दोस्तों। पहले मैच के अंदर देखोगे तो तीन रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला था यहाँ पे, लेकिन फिर यहाँ पे दोस्तों दूसरे मैच के अंदर तीन विकेट निकाला हुआ है। मयंक चौधरी ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर तैंतीस रन, फिर फोर्टी वन रन कोई विकेट नहीं मिला, फिर जीरो रन, फिर दोस्तों यहाँ पे पच्चीस रन स्कोर करा है। ये भी दोस्तों टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, लेकिन अच्छे फॉर्म पे चल रहे हैं दोस्तों, एक सौ नौ रन बना चुका है, तो इनको अपनी टीम के अंदर आप ले सकते हैं, ये टीम के ओपनर बैट्समैन है। देखो जो मैं आपको बताऊंगा ना, इस चीज़ पे अगर आप फोकस करते हैं तो टीम आप आसानी से बना लेंगे। मोहम्मद उस्मान ये जो प्लेयर है टीम के सेकंड डाउन पे खेलते हैं, लेकिन ये जो प्लेयर दोस्तों बॉलिंग बहुत शानदार करता है। पहले मैच के अंदर एक रन बना के एक विकेट, फिर थर्टी फाइव रन प्लस एक विकेट, फिर सिक्सटी सिक्स रन बना के दो विकेट निकाला हुआ है। ओवरऑल देखोगे तो अभी तक इस टूर्नामेंट के अंदर एक सौ दो रन बना के चार विकेट निकाल चुके हैं। दोस्तों ये जो प्लेयर है ना, बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग से ही पॉइंट्स देने वाले हैं, इस वजह से ये खिलाड़ी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए। दोस्तों अगर मोहम्मद अकरम की बात करेंगे तो फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे बीस रन बनाया हुआ है। सोहेब की बात करेंगे दोस्तों चार नंबर पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर फोर्टी थ्री रन प्लस एक विकेट, फिर यहाँ पे चौबीस रन बनाया हुआ है। सेठ हैडर की बात करेंगे थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर एक सौ आठ रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है, फिर चौदह रन इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर एक रन, फिर एक सौ सोलह रन। ओवरऑल देखेंगे तो दो सौ तैंतालीस रन बना के एक विकेट निकाले। लास्ट मैच के अंदर उन्हें सेंचुरी लगाया था, आप देख सकते हैं, और इस वजह से इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा सिलेक्शन मिला हुआ है। उमेर अली ये पहले मैच के अंदर ग्यारह रन प्लस एक विकेट, फिर सोलह रन प्लस एक विकेट निकाला हुआ है। दोस्तों ये प्लेयर ही बहुत शानदार है। मोहम्मद अजहर पहले मैच के अंदर तीन रन पाँच विकेट निकाले हैं, फिर फ्लॉप, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा है। ओवरऑल देखोगे दोस्तों तो तीन रन बना के छः विकेट निकाला हुआ, ये भी टीम के बहुत बढ़िया गेंदबाज है। बाकी बिलाल चिमा, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है। रोहन मुस्तफ़ा की बात करेंगे तो ओपन करते हैं, पहले मैच के अंदर सेवेंटी फोर रन प्लस दो विकेट निकाले हैं, फिर दो रन प्लस एक विकेट, फिर चौदह रन प्लस एक विकेट निकाले हैं। दोस्तों ये जो प्लेयर है टीम के ओपन भी करेंगे और अपने स्पेल के दस ओवर तक का बॉलिंग भी करते हैं। ओवरऑल देखोगे दोस्तों तभी तक इस टूर्नामेंट के अंदर नब्बे रन बना के चार विकेट निकाल चुके हैं। ये खिलाड़ी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी बहुत बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा। बाकी आदिल मिर्जा फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए एक रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है दोस्तों। असवांत की बात करेंगे थर्ड डाउन पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर सिक्सटी टू रन, फिर यहाँ पे थर्टी एट रन, फिर पंद्रह रन। ओवरऑल देखोगे तो यहाँ पे दोस्तों तीनों मैच के अंदर देखोगे एक सौ पंद्रह रन स्कोर करा है। मोहम्मद अजहरुद्दीन की बात करेंगे दोस्तों, ए, मोहम्मद फरुद्दीन की बात करेंगे, फजरुद्दीन जो कि पहले मैच के अंदर चौदह रन प्लस दो विकेट, फिर यहाँ पे पाँच रन प्लस एक विकेट, फिर तीन विकेट। ओवरऑल देखेंगे तो उन्नीस रन बना के छः विकेट निकाल चुका है। बहुत बढ़िया प्लेयर है जो आपको मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग के साथ साथ ये अपने स्पेल के दस ओवर तक बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे, तो ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं। वहीं दोस्तों अगर आप देखोगे मोहम्मद मुदस्सर के बारे में तो पहले मैच के अंदर दोस्तों यहाँ पे दो रन प्लस तीन विकेट निकाला हुआ है, एक ही मैचेस खेला है, लेकिन ध्यान रखना बहुत बढ़िया बॉलिंग करा है। हालांकि महंगा ओवर था, बिरासी रन खर्च किए थे नौ ओवर के स्पेल में, लेकिन गेंदबाजी देखोगे तो बहुत बढ़िया करा है। मोहम्मद उज़ैर खान पहले मैच के अंदर दो विकेट, दूसरे मैच के अंदर दो विकेट निकाले हैं, ये भी अपने स्पेल के दस ओवर गेंदबाजी करते हैं, बढ़िया बॉलर है, इनको भी अपनी टीम के अंदर आपको जरूर से जरूर ट्राई करना चाहिए। तो ये एफ एम का रिकॉर्ड है दोस्तों, और सेम बैटिंग ऑर्डर आपको एफ एम के टीम की तरफ से इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा आपको।
लेकिन वहीं सी ओ एल की बात करेंगे दोस्तों, ये जो प्लेयर है रंजीत मानी जो कि टीम के ओपन करेंगे, प्लस गेंदबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे। पहले मैच के अंदर चार रन, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर उन्नीस रन प्लस एक विकेट, फिर thirty two run plus three wicket, फिर दोस्तों इकतीस रन। पूरे टूर्नामेंट के अंदर देखोगे एटी सिक्स रन बना के चार विकेट निकाले हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। लक्ष्मण की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर थर्टी वन रन बनाए थे। गोपाल कुमार पहले मैच के अंदर चार विकेट, फिर उन्नीस रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर यहाँ पे बारह रन प्लस एक विकेट निकाले हैं। ओवरऑल देखोगे थर्टी वन रन बना के आठ विकेट निकाले हैं दोस्तों। तो ये भी इंपॉर्टेंट बॉलर है और ये भी अपने स्पेल के कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। इनको भी ना अपने टीम के अंदर आप एज ए बॉलर कम से कम जरूर ट्राई करना, जो गेंदबाजी के मामले में देखोगे तो बहुत शानदार है। कृष्ण कृष्ण पॉल पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर बारह रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला। कृष्णा चंद्रन की बात करेंगे दोस्तों, पूरे टूर्नामेंट के अंदर 195 रन स्कोर करा है। ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है, लास्ट मैच के अंदर सेंचुरी लगाया है, तो इनको भी अपने टीम के अंदर आपको जरूर से जरूर ट्राई करना चाहिए। मनप्रीत सिंह पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर ग्यारह रन प्लस तीन विकेट, फिर दो विकेट, फिर पंद्रह रन स्कोर करा है। ओवरऑल देखो ये छब्बीस रन बना के सात विकेट निकाले हैं। निखिल ये फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर पंद्रह रन, फिर यहाँ पे नौ रन, फिर छः, फिर थर्टी सिक्स रन प्लस दो विकेट। ओवरऑल देखोगे तो छियासठ रन बना के यहाँ पे दोस्तों दो विकेट निकाला हुआ है। श्याम रमेश पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर चार विकेट, फिर एक विकेट निकाले हैं। पूरे टूर्नामेंट के अंदर देखोगे दोस्तों तो छः विकेट निकाल चुका है। तैमूर अली पहले मैच के अंदर ट्वेंटी वन रन, फिर ट्वेंटी वन रन, फिर सिक्सटी थ्री, फिर यहाँ पे सोलह रन। ओवरऑल दोस्तों one twenty one run score करा है। विष्णु रमेश की बात करेंगे दोस्तों, सेकंड राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर फोर्टी सेवन रन, फिर दो रन, फिर ट्वेंटी वन रन। सेकंड राउंड पे खेलते हुए सत्तर रन बनाया हुआ इन्होंने। वहीं अगर बात करेंगे मोहम्मद जीसन भट्ट के बारे में, पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था, लेकिन ये भी अपने स्पेल के लगभग लगभग कंप्लीट गेंदबाजी करते हैं। बाकी यहाँ पे यहाँ पे सैफुल्ला की बात करेंगे, सैफुल्ला नूर जो कि तीन रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। कृष्णा कुमार सेकंड राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर सत्रह रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला और लास्ट मैच के अंदर फोर्टी वन रन स्कोर करा है। अखिल दास पंद्रह रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। हरी प्रसाद की बात करेंगे दोस्तों, फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए तेरह रन बनाया हुआ है। और वहीं तेजार अली की बात करेंगे तो ग्यारह रन बना के तीन दो विकेट निकाले। एक ही मैचेस खेला है लेकिन बॉलिंग बहुत बढ़िया करा है दोस्तों। तो ये रिकॉर्ड है एफ एम और सी ओ एल का, और ध्यान रखना आपको सेम सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। तो बैटिंग ऑर्डर आपके सामने दोस्तों, इन्फॉर्मेशन आपके सामने है, तो यहाँ से अगर आप चाहें तो खुद भी टीम बना सकते हो। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया है सारी इन्फॉर्मेशन को देखते हुए, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ेंगे। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से दोस्तों। तो एफएम की टीम की तरफ से इनका रिकॉर्ड बहुत शानदार है, तो मैं इनको अपने टीम के अंदर ट्राई करने वाला हूं। ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बैटिंग में देखोगे तीन बैट्समैन, ऐसा बेस्ट रहेगा दोस्तों। एम उस्मान को मैं ट्राई करूंगा और यहाँ पे के चंद्रन। ये तीन बैट्समैन आपके टीम के अंदर होना बहुत ज़्यादा जरूरी दोस्तों। तीनों के तीनों टीम के टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते हैं। बाकी का रिकॉर्ड उतना बेटर है नहीं बैटिंग में। बाकी ऑलराउंडर में देखोगे तो मैंने चार ऑलराउंडर को ले रखा है। आर मानी बेस्ट रहेगा, आर मुस्तफ़ा को मैंने ट्राई किया हुआ है, एम एम फरुद्दीन आपको मैंने बेस्ट बताया था दोस्तों, एम सिंह। ये जो चार प्लेयर है ना यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में, चारों के चारों बेस्ट है। देखो जो मैंने आपको रिकॉर्डिंग बताया है ना, मतलब जो आपको मैंने स्टार्टिंग से ही जो स्टैट्स बताया है उसके अकॉर्डिंग मैं प्लेयर्स को ले रहा हूँ, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। बॉलिंग में देखोगे तो मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ है, गोपाल यहाँ पे गोपाल कृष्णन बेस्ट रहेगा दोस्तों, एम अजहर को मैंने ट्राई किया अपने स्पेल के कंप्लीट ओवर गेंदबाजी करते हैं। और एक चेंजेस मैंने कराया इस मैच के अंदर, एम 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 उजैर को मैं ट्राई कर रहा हूँ। अगर आप चाहें तो एस रमेश को ले सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर नहीं खेला है तो इस वजह से मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। तो ये चीज़ आपको माइंड पर रखना है, अगर नहीं खेलते हैं प्लेयर्स इस मैच के अंदर तो चेंज होगा टीम। टीम प्रीव्यू मेरा कुछ इस प्रकार का है दोस्तों अभी, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इन दोनों को ट्राई तो कर रहा हूँ, लेकिन आपके पास ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए चेंज कर सकते हैं दोस्तों। आर मुस्तफ़ा को ले सकते हैं, एस शाह का भी रिकॉर्ड बहुत शानदार है दोस्तों, इस वजह से अगर आप चाहो तो थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हो अपने साइड से। तो ये जो टीम है इसमें अगर कोई भी बदलाव मेरे साइड से आएगा तो मैं फाइनल टीम आपको अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, तो एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना। आपको पता है लिंक मैंने आपको टेलीग्राम ग्रुप का शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट में मैंने लिंक आपको पिन कर दिया है, क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। Thanks for watching guys.